How to deactivate call forwarding. दोस्तों, क्या आप भी अपने कॉल फॉरवर्डिंग को deactivate करना चाहते हैं और आपको मालूम नहीं है कि कॉल फॉरवर्डिंग को कैसे deactivate करना है, तो आप सही वीडियो पर आए हैं। क्योंकि दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक शॉर्टकट मेथड बताऊंगा जिसकी मदद से आप आसानी से अपने कॉल फॉरवर्डिंग को deactivate कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक कोड बताऊंगा जिसकी मदद से आप कॉल फॉरवर्डिंग को deactivate कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले तो आपको ये पता करना है कि मेरे कॉल्स किस नंबर पर फॉरवर्ड किए गए हैं। इसके लिए आपको कोड डालना है star hash two one hash and call पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं call forwarding, voice not forwarded, video not forwarded. अगर आपने अपने कॉल को फॉरवर्ड किया है तो यहाँ पर आपको नंबर दिखाई देगा, जिस भी नंबर को आपने फॉरवर्ड किया है यहाँ पर आपको नंबर शो होगा। तो यहाँ से इसको ओके कर लीजिए। दोस्तों, अपने कॉल फॉरवर्डिंग को deactivate करने के लिए आपको ये कोड डालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं hash hash two one hash and dial पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, call forwarding eraser was successfully, यानी हमने कॉल फॉरवर्डिंग को सक्सेसफुली deactivate कर दिया है। तो आप इस तरह इस कोड को डालकर कॉल फॉरवर्डिंग को स्टॉप कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे और यूज़फुल वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching it.